अपनी पीठ थपथपानी चाहिए, एनके गुप्ता सर यही कहते हैं, शाबाश। ठीक है, लेट्स स्टार्ट नाउ। तो electrostatics का हम सुपर फास्ट रिवीजन स्टार्ट करते हैं। इसमें ट्रिक्स और आप नोट करते जाना, और purely exam point of view से ही हम ये रिवीजन करने वाले हैं बच्चों। लेट्स स्टार्ट नाउ। ठीक है, तो भाई देखो, तो पहले हम बिल्कुल बेसिक से करते हैं। मैं आपको अभी आज पहला लेक्चर है अपना, देखो इसका मैं आपको फिलोसफी बता रहा हूं। जैसे देखो, अब मैंने चार्ज की ना, इसमें एक प्रॉपर्टी ली है सिर्फ, चार्ज इज क्वांटाइज्ड। अब कुछ बच्चे हो सकता है ऐसा बोले कि सर आपने ये प्रॉपर्टी तो ली नहीं यार, charge is a scalar quantity, sir जो आपने रिवीजन में तो ली थी वो, और मेन लेक्चर में भी ली थी पूरी, sir charge is a scalar quantity वो कहां गया, sir two types of charge exist वो कहां गया, sir charge add like real number वो कहां गया, चार्ज is a scalar quantity वो सब मैंने नहीं लिया है। मैं क्या बोल रहा हूं, सुपर फास्ट रिवीजन है यार, उनसे कभी क्वेश्चन ही नहीं आया है तो मैं वो क्यों लूं, और वो आपको ऑलरेडी पता है। तो बच्चों इसको सुपर फास्ट करने के लिए हमने बहुत मेहनत करी है, वो सारी चीजें हटा दी जो आपके लिए एकदम बेसिक है। भाई आपको अगर लगता है कि सर वो वाली भी लो आप, तो sir charge is a scalar quantity, charge add like real numbers, तो मेरे को चैट में बता दो कि लेना है तो यस, नहीं लेना है अगले उसमें तो नो लिख के बता दो चैट में पहले एक बार। मैं आपकी चैट देख रहा हूं, मैं आपसे फीडबैक भी मांग रहा हूं यहां पर बच्चों, ठीक है ना। तो सर अगर ये ऐसी उल जलूल वाली लेनी है तो यस लिखो, नहीं तो सब बच्चे मेरे को चैट में नो लिख के बताओ, तभी फास्ट हो पाएगी। देखो अगर आपने यस लिखा ना तो फिर मेरे को पंद्रह घंटे से बढ़ा के बीस पच्चीस घंटे करना पड़ेगा। तो मोस्टली बच्चों का नो ही आ रहा है, शाबाश, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो चलो, तो देखो अब धमाधम धमाधम जो है तो यहां से लाल मार्क को हटाते हैं और अब चालू करते हैं। तो देखो चार्ज इज क्वांटाइज, तो चार्ज क्वांटाइज होता है, इसकी मिनिमम वैल्यू इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होती है 1.6 point सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम के बराबर होती है इसकी एक मिनिमम की। मतलब जो चार्ज है ना वो इसी वैल्यू का इंटीग्रल मल्टीपल होता है एन ई, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार बहुत लल्लू ऑप्शन देना होता है तब आ जाता है, इसलिए मैंने ले लिया, ठीक है। कूलम लॉ, कूलम लॉ, दो पॉइंट के बीच, दो पॉइंट चार्जेस के बीच की force K Q one Q two by R square, जहां पर जो के है, जो के है वो one upon four by epsilon naught होता है। एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होती है eight point eight five into ten के पावर माइनस ट्वेल्व। ये यूनिट क्यों लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूं। ये यूनिट इसलिए लिखा है क्योंकि एक बार जेईई मेन में और neet में भी इसका डायमेंशन पूछ लिया था, इसलिए मैंने यहां पर लिखा है। एक एक चीज रिसर्च करके आया हूं, देखो आज मैं एक एक चीज एग्जाम के हिसाब से ही, तो इसका यूनिट ध्यान रख लेना, ठीक है। तो यार ये एप्सिलॉन नॉट का यूनिट कैसे निकालोगे, एप्सिलॉन नॉट को इधर ले जाना, फोर्स को नीचे ले आना, तो Q one Q two by R square, ठीक है, Q one Q two by R square और फोर्स नीचे आ जाएगी। वैसे इसका डायमेंशन आप निकाल सकते हो, ठीक है। चलो अब देखते हैं Coulomb's law in vector form. तो यार वेक्टर फॉर्म में भी कूलम्स लॉ आता है, तो वन अपॉन ये फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के हो गया, Q one Q two by R square, और ये R two one cap vector लग जाता है। मतलब अगर दो पॉइंट चार्ज है ना, क्यू वन और क्यू टू, ठीक है, तो टू से वन, जो टू वन की तरफ फोर्स लगा रहा है, फोर्स ऑन, इसको बोलेंगे force on two by one, तो force on two by one, तो इस वाली डायरेक्शन में जो फोर्स लग रही है, तो ये आर कैप वेक्टर ले लिया मैंने, जो इन दोनों लाइन को जोड़ने वाला जो वेक्टर है ना, वो वेक्टर हमने ये वाला वेक्टर ले लिया है, ठीक है। तो देखो आपका ये फॉर्मूला जो है मैग्नीट्यूड वाला जो फॉर्मूला है K Q one Q two R square, ये सेम है, ये एग्जैक्टली सेम है, बस ये वेक्टर में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर ये कैप वाला सिंबल हमने ले लिया है, समझ गए। तो कभी कोई कूलम लॉ वेक्टर फॉर्म में वैसे पूछ लेना तो घबराना मत, एक यूनिट वेक्टर लगा देना। आगे बढ़ते हैं, खत्म हो गया कूलम लॉ, सीधे अब इलेक्ट्रिक फील्ड पे आते हैं। Electric field due to point charge, एक पॉइंट चार्ज के चक्कर में इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है वो K Q by R square होती है। दस साल में तो क्वेश्चन नहीं आया, लेकिन उसके पहले ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए डायग्राम भी ले लिया है हमने, ठीक है, कि इसके चक्कर में जो फील्ड लाइंस होती है ना बच्चों, इसके चक्कर में जो फील्ड लाइंस होती है पॉजिटिव चार्ज के चक्कर में, या पॉजिटिव चार्ज के चक्कर में देखोगे तो पॉजिटिव चार्ज के चक्कर में रेडियली आउटवर्ड होती है, नेगेटिव चार्ज के चक्कर में रेडियली इनवर्ड होती है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायग्राम होता है पॉइंट चार्जेस के लिए, समझ गए। चलो ऑल सेट now, ठीक है। अगर हम देखें अभी due to system of point charges, अगर हम due to system of point charges देखें अभी भैया, तो हमने एक उसके कारण से देख लिया, लेकिन अगर सिस्टम ऑफ पॉइंट चार्ज है तो वेक्टर एडिशन होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, सब ये तो जानते हैं हम, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन कहते हैं इसको अंग्रेजी में, ठीक है। नाउ अब जो सीधे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसमें मैं एक ट्रिक बताता हूं आपको, ये अक्सर बच्चे इसमें गलती करते हैं और ये पूछा भी जाता है। Guys this is important formula. देखो तो अपन पांच मिनट के अंदर अंदर में EFI on axis of uniformly charge ring तक पहुंच गए, इस तेजी से अपन रिवीजन करने वाले हैं। तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, हवाई जहाज बहुत तेजी से और बहुत टर्बुलेंट माहौल में, अब एग्जाम आ गए तो यार प्रेशर भी फील होता है, तो बस वो अंधेरे के जो काले बादल चल रहे हैं उनमें हमारा प्लेन तोड़ के ले जाते हैं अपन। अब देखो EFI on axis of uniformly charge ring, इसका फॉर्मूला जनरली बच्चों को कच्चा पक्का याद रहता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ट्रिक लिखी है, यहाँ पर एक ट्रिक बताता हूँ। ये फॉर्मूला अगर आप भूल जाओ, इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो क्यू चार्ज की रिंग है, है ना, एक्स डिस्टेंस की दूरी पर एक्सिस पर, एक्स डिस्टेंस की दूरी पर जो है कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, उसका फॉर्मूला हमारे पास में होता है K Q X upon X square plus R square की पावर थ्री बाय टू, ठीक है ना। अब बच्चों को दो कंफ्यूजन होता है इसमें, है ना, sir X square plus R square की पावर थ्री बाय टू, experience से बता रहा हूं कि कई बच्चों को ये थ्री बाय टू याद नहीं रहता, कई बच्चों को ये थ्री बाय टू याद नहीं रहता कि सर ये थ्री बाय टू था कि अंडर रूट था कि कुछ नहीं था यहाँ पर, मतलब ये, ये थ्री बाय टू ना पावर में है, कोई इधर मत चिपका देना इसको, ये, ये थ्री बाय टू जो है ना ये पावर में है बच्चों ये, ठीक है। तो K Q X upon X square plus R square की पावर थ्री बाय टू, याद रखने का तरीका, याद रखने का तरीका ध्यान से सुनो यार। इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायमेंशन होता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायमेंशन होता है वो क्या होता है, अगर आप पॉइंट चार्ज के चक्कर में इलेक्ट्रिक फील्ड देखो तो K Q by R square होता है, मतलब ऊपर आना चाहिए के, है ना, one upon four pi epsilon naught, ऊपर आना चाहिए के, फिर Q divided by R square. मतलब मुझे जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला टेस्ट करना होगा ना, तो वो K Q by R square की फॉर्म में आने वाला है, आने वाला है नहीं आने वाला है, K Q by R square की फॉर्म में वो चीज आने वाली है, ठीक है। तो देखो अगर मैं यहां पर चेक करूं तो यार मेरा एक्स ऊपर आ गया यहाँ पर, ध्यान से समझना, देखो एक डिस्टेंस ऊपर आ गया, के के बदले के आ गया, क्यू के बदले क्यू आ गया। अब मुझे वन अपॉन आर स्क्वायर की फॉर्म चाहिए, मतलब वन अपॉन डिस्टेंस स्क्वायर चाहिए, तो मैंने यार ऊपर एक्स तो लिख ही दिया, तो नीचे मुझे एक्स क्यूब चाहिए, मतलब समझ रहे हो मुझे डिस्टेंस का क्यूब चाहिए। तो देखो ये स्क्वायर, ये स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, ये डिस्टेंस डी ले लेता हूं मैं इसको, डी स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, तभी तो नीचे डी क्यूब आएगा। तो डायमेंशन से चेक कर लो कि ये पावर क्या आएगी, जिससे कि वो one upon R square, one upon distance square का डायमेंशन आना चाहिए। तो अगर आपके मन में कभी गलती से आपने ये फॉर्मूला लिख दिया, मान लो कि पावर थ्री बाई टू नहीं लिखी, तो एंटीने खड़े हो जाने चाहिए, यार यहाँ तो मैंने थ्री बाई टू लिखा ही नहीं भैया, तो ये और ये यहाँ पर तो डी स्क्वायर है, यहाँ पर डी स्क्वायर जो है तो ये एक्स से और एक ये स्क्वायर कटेगा तो वन अपॉन are का ही फॉर्मूला आ रहा है, मतलब लफड़ा है, इसलिए थ्री बाई टू ऐसे याद रखते हैं इसमें। कभी भी कंफ्यूजन है एग्जाम में ये, ये ट्रिक लगा लिया करो इलेक्ट्रिक फील्ड में, ठीक है, समझ गए सब लोग। अब देखो चलो, तो ये तो सब मैं उड़ा देता हूं यहां से। अब सर ये ऊपर वाला एक्स कैसे याद रखें, ये ऊपर वाला एक्स ऐसे याद रखते हैं यार, एक्स इक्वल टू जीरो रख के देख लिया करो। ऐसे केसेस में एक्स इक्वल टू जीरो रख के देख लिया करो, आप फॉर्मूला भूल जाओ तो एक्स इक्वल टू जीरो मतलब सेंटर पे, तो यार सेंटर पे, सेंटर पे रिंग में, रिंग के यार गोला है एक तरह से, उसके सेंटर में फील्ड जीरो नहीं चाहिए ना यार, सिमेट्री से देखें तो कैंसिल आउट हो रही है फील्ड, तो, तो एक्स की वैल्यू जीरो रखने पर जीरो आना चाहिए, इसलिए न्यूमरेटर में एक्स लिखा हुआ है यहाँ पर। समझ गए, डेरिवेशन भूल जाओ तो ये ऑब्जेक्टिव ट्रिक है, सबको समझ में आ गई बात पूरी, ठीक है। So this is the, uh, trick to remember this. नीचे का भूल जाओ तो डायमेंशन से चेक कर लो, ऊपर एक्स आता है, x equal to zero put करके चेक कर लो वैल्यू। अच्छा एक चीज और, इसमें एक चीज और ध्यान रखने वाली जो है, इसका ग्राफ देखो आप, ये इसको तो मिटा देता हूं मैं सबको, तो इसका ग्राफ देखो, इसका ग्राफ ये ऐसा ग्राफ आता है, ये neet और जेई दोनों में क्वेश्चन आ चुका है, अ, लास्ट के दस साल में तो एक बार ही आया है, लेकिन पंद्रह साल में दो बार आ चुका है। ये मैक्सिमम कब होता है, तो ये मैक्सिमम जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो आर बाय रूट टू पे होती है, नंबर याद रखना, आर बाय रूट टू पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होती है, मतलब जब एक्स की value R by root two है ना, आर बाय रूट टू, उस पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होगी। समझ गए, क्लियर है? आर बाय रूट टू पे, आर बाय रूट टू पे याद रहेगी अब ये, ठीक है ना, दोनों साइड, इधर भी आर बाय रूट टू, उधर भी आर बाय रूट टू। चलो वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अब, अब आते हैं अपन फिजिक्स, वही जो दीवाना बनाते हैं, बिल्कुल सही बात है। EFI due to uniformly charge thin straight wire. Straight wire के चक्कर में अगर आपको डायग्राम दिख रहा है तो स्ट्रेट वायर के चक्कर में इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी, इसके दो कंपोनेंट की तरह से याद करते हैं हम, ई परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब वायर के परपेंडिकुलर, और पैरेलल मतलब वायर के पैरेलल। तो दो कंपोनेंट में हमने मार दिया, ई परपेंडिकुलर और ई पैरेलल। तो अगर ये वायर जनरली ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है इतना नहीं पूछा जाता, फिर बता रहा हूं, लेकिन याद रखने के लिए एक बार याद कर लेना। लेकिन ये वाले जो पार्ट हैं ये अक्सर काम आ जाते हैं सेमी इनफाइनाइट और इनफाइनाइट वाले। तो इसका फॉर्मूला मैं आपको बता दे रहा हूं क्या होता है। थीटा वन और थीटा टू एंगल अगर ये वायर बना रहा है तो ई परपेंडिकुलर का K lambda by R sine theta one plus sine theta two, और पैरेलल का K lambda by R cos theta one minus cos theta two.
मुश्किल है याद रखना, लेकिन यार ऐसे मैं ऐसे याद रखता था कि यार परपेंडिकुलर है तो sine, sine perpendicular upon hypotenuse होता है ना, तो साइन और प्लस आ रहा है क्योंकि इस वाले कंपोनेंट का भी जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इस डायरेक्शन में होगी और इस वाले कंपोनेंट की इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में तो ऐड हो जाएँगे, ठीक है। और इसमें कॉस आ रहा है पैरेलल में और माइनस आ रहा है, ठीक है। तो K lambda by R sine theta sine theta two, K lambda by R cos theta minus cos theta two, समझ गए। चलो अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये जो भैया sine semi infinite long wire है, सेमी इनफाइनाइट लॉन्ग वायर का मतलब हो गया ये एक साइड से इनफाइनाइट है और इसके चक्कर में इधर इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी, इसके चक्कर में जो ई पैरेलल और ई परपेंडिकुलर दोनों कंपोनेंट होंगे, देखो क्योंकि इस वायर की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस वायर की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इधर भी कंपोनेंट होगा और इधर भी होगा, तो उसका फॉर्मूला होता है के लेमडा बाई are और के लेमडा बाई are, दोनों K lambda by R K lambda by R. और जब यही वायर इनफाइनाइट बन जाता है, जब यही वायर इनफाइनाइट बन जाता है तो ये वाला कंपोनेंट तो कैंसिल हो जाता है और ये वाला कंपोनेंट जो है क्योंकि नीचे वाला भी ऐड कर देता है तो टू के लेमडा बाई are, कुछ याद रखो मत रखो इन तीनों में से, पर ये तो याद रख लेना टू के lambda by are, two के लेमडा बाई are होता है, समझ गए, टू के lambda by are. Infinite wire के चक्कर में वायर के परपेंडिकुलर होती है फील्ड, एकदम परपेंडिकुलर, ठीक है। चलो सर अब ये फॉर्मूला ये भी कम काम आता है, लेकिन कंप्लीटनेस के लिए इसको याद रख लेना। एक आर्क है, अगर एक आर्क है उसके चक्कर में electric field centre of curvature पे क्या होगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जो आ, और ये आर्क जो है अल्फा एंगल बना रही है, ये आर्क जो है अल्फा एंगल बना रही है, तो टू के लेमडा बाई are, इसका आर रेडियस है टू के लेमडा बाई are. Sir अभी पढ़ा है इनफाइनाइट वायर के चक्कर में होता है, हाँ यार इनफाइनाइट वायर के चक्कर में होता है टू के lambda by R sine alpha by two, sine alpha by two. Formula भूल जाओ अगर आप, यहाँ पर भी एक ट्रिक बताता हूं आपको, ऑब्जेक्टिव में आ गया फॉर्मूला भूल गए तो अल्फा की वैल्यू रख लेना, अल्फा की वैल्यू आप 360 डिग्री रख लेना, आंसर जीरो आना चाहिए, ई की वैल्यू जीरो आनी चाहिए जब अल्फा 360 डिग्री हो। सर क्यों? क्योंकि जब पूरा सर्कल बन जाएगा तब तो सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी ना बाबू। अरे होगी नहीं होगी सर? बिल्कुल होगी। तो अल्फा की वैल्यू 360 डिग्री डाल के देखो यहाँ पर साइन 180 बन जाएगा, साइन 180 तो ये जीरो हो जाएगा साइन 180, तो टू के lambda by are sine 180 तो जीरो आ जाएगा, तो अल्फा बाई टू होता है यहाँ पर, अल्फा एंगल बनाने का अल्फा बाई टू होता है, ठीक है। चलो अब यूनिफॉर्म चार्ज डिस्क है, अगर, अगर यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्क है तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है बच्चों sigma by two epsilon naught one minus cos theta, one minus cos theta होती है अगर ये यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्क है तो थीटा एंगल पे sigma by two epsilon one minus cos theta. यहां पर भी कैसे देखें, देखो अब यार sir one plus cos theta होती है, वन माइनस कॉस थीटा होती है कि साइन थीटा होती है कि कैसे होती है, तो देखो ये फॉर्मूला याद रख लेना, याद रखने का ये वैसे भी डिराइव तो हम कर नहीं सकते, इतना कम टाइम होता है ऑब्जेक्टिव में। Sigma by two epsilon one minus cos theta, यहां पर ट्रिक क्या है, थीटा को आप डाल के देखो, यहां पर जो ट्रिक है, यहां पर जो ट्रिक आप चेक कर सकते हो, थीटा को आप डाल के देखो 90 डिग्री, ध्यान से सुनना, देखो ये थीटा एंगल पॉइंट पी पे बन रहा है, थीटा एंगल पॉइंट पी पे बन रहा है ये, है ना, ये यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्क है ये। थीटा 90 डिग्री होने का मतलब क्या है, थीटा 90 डिग्री होने का मतलब क्या है कि यार ये सर्कल बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा होता जा रहा है, और सबसे बड़ा क्या होता है बताओ, सबसे बड़ा नंबर क्या होता है? इनफाइनाइट होता है। तो जब ये इनफाइनाइट बड़ा सर्कल हो गया तो इनफाइनाइट शीट, इनफाइनाइट शीट का फॉर्मूला भी अपन पढ़ेंगे। इनफाइनाइट शीट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है sigma by two epsilon naught. Sigma by two epsilon naught answer आना चाहिए। तो थीटा इक्वल टू 90 डिग्री रख के देखो, sigma by two epsilon naught आ रहा है, मतलब हमारा फॉर्मूला सही है। तो sigma by two epsilon naught one minus cos theta, sigma by two epsilon naught one minus cos theta, one minus cos theta, one minus cos theta, one minus cos theta, one minus cos theta. याद हो गया। आज याद करा के मानूँगा, आपकी मजाल के आप फॉर्मूले भूल जाओ, आपकी ऐसी की तैसी अगर आप फॉर्मूले भूल गए तो नाक नहीं कटानी है मेरी, नालायक हूं, फॉर्मूला कोई नहीं भूलेगा, मैं पहले बता रहा हूं। 60-70% बच्चे गलती फॉर्मूले और की पॉइंट्स के चक्कर में ही करते हैं, ठीक है। चलो नाउ अब अगर हम, हमने स्किप करा क्या कुछ नहीं करा, चलो अब जरा electric field lines पे आ जाएं। तो भाई देखो खुदरा खुदरा जो है इलेक्ट्रिक फील्ड के हमने सारे फॉर्मूले कवर कर लिए। अभी सिलेंडर, स्फीयर जो गॉस लॉ से आते हैं ना वो बाकी है, है ना। अब जरा थोड़ा सा electric field lines के बारे में पढ़ लेते हैं। इनके क्वेश्चन जनरली इजी होते हैं, electric field lines के क्वेश्चन जनरली इजी होते हैं, अगर ये आ जाए तो उसको छोड़ना मत, ठीक है ना, जनरली इजी आते हैं ये। तो देखो यार electric field lines वो होती हैं जो कि जहाँ पर टेंजेंट बनाते हैं तो हमको वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन दे देती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है यार, स्टैंडर्ड है, बहुत बार आता है। बताओ इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड ज्यादा कहाँ है, तो जहाँ भीड़ ज्यादा हो, जहाँ भीड़ ज्यादा हो लाइंस की, वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है। तो देखो हमने तीन बराबर के सर्कल बना दिए, जिस सर्कल में से सबसे ज्यादा लाइंस जा रही है ना, जहाँ ज्यादा भीड़ वहाँ मैग्नीट्यूड उतना ज्यादा। सर ये तो याद हो गया। Two field lines can never intersect each other. तो ऐसे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं इन पे, इनमें आपको क्या है कई बार चार ऑप्शंस दे देते हैं। ये शायद 2019 में भी आया था, जितना मेरे को याद है, मैं शॉर्ट न्यू पर आया था ये शायद ऐसा क्वेश्चन कि चार ऑप्शन दे देते हैं, उसमें से पूछते हैं कि यार वैलिड पैटर्न कौन सा है इलेक्ट्रिक फील्ड का, तो उसमें से एक आध पैटर्न तो ना ऐसा बनाई देते हैं कि यूँ जाके यूँ जा रही है लाइन, तो भाई इंटरसेक्ट नहीं कर सकती है, इंटरसेक्ट नहीं कर सकती है, क्योंकि एक, अरे भैया एक मियान में दो तलवार कैसे रह सकती है, एक पॉइंट पे दो डायरेक्शन नहीं रह सकते, तो इंटरसेक्ट नहीं कर सकती है। Number of field lines originating और terminating at a charge is proportional to the magnitude of the charge. तो जितनी फील्ड लाइंस ओरिजिनेट होती है ना चार्ज से, जैसे मानो मैं अगला डायग्राम लेता हूं उस पर बताता हूं ये चीज आपको। जैसे ये, ये फील्ड है मान लो, ये, ये, ये एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज है, तो यार जितनी फील्ड लाइंस इससे ओरिजिनेट हो रही है या इस पे टर्मिनेट हो रही है, नंबर काउंट कर लो, उन नंबर के रेशियो में इन चार्ज का रेशियो होगा। ये भी कई बार सवाल पूछा जाता है, neet में तो आ जाता है ये कि यार ये जो, ये जो है ना, इसमें से मान लो 12 निकल रही लाइन, इसमें से सपोज करो 6 ही निकल रही है, तो चार्ज का रेशियो टू टू वन होगा, तो नंबर ऑफ लाइन जितनी निकल रही है उस रेशियो में चार्ज का रेशियो होता है, ठीक है, ठीक है, ये भी चीज समझ में आ गई। फिर electrostatic field lines कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती है, तो आपको कभी भी electrostatic फील्ड लाइन ऐसे सर्कल, सर्कुलर नहीं मिलेंगे, आपको क्लोज लूप बनाती हुई नहीं मिलेंगी electrostatic field line, but induce electric field line हमेशा क्लोज लूप बनाती है। तो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड बाद में वो अलग चीज है, वो तो डिस्प्लेसमेंट करंट और उस समय वो जो चीज आती है वहाँ, वहाँ देखेंगे अपन ये सब, लेकिन electrostatic field lines close loop नहीं बनाती है, तो ऐसा कुछ मिल रहा है तो वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। So that's all about electric field lines, जो काम की चीजें थी वो हमने देख ली। पॉजिटिव से निकलती है, नेगेटिव पे टर्मिनेट होती है, यार ये सब मैंने नहीं लिया।
ये बच्चों वाली चीजें भी आपको आती है। मैं फिर बोल रहा हूं, कई बच्चों को अगर ऐसा लग रहा हो कि सर एकदम बेसिक्स मिस कर दिया, तो ये रिवीजन सीरीज एकदम सुपरफास्ट ट्रेन के लिए छोटे-छोटे स्टेशनों पे अपन नहीं रुकेंगे, जो काम के नहीं है अपन सीधे मेट्रो स्टेशन पे ही रुकेंगे बड़े-बड़े, ठीक है। चलो अब ये तो हमने अभी तक हमने हमारी दुनिया में देखा कि यार चार्ज हमने रखे, उनके चक्कर में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कैसी होती है। अब दूसरी दुनिया में आते हैं कि यार अगर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में, कलर चेंज कर लेता हूँ यार, एक से बोर हो गया तो यार देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की दुनिया में अगर हमने पॉइंट चार्ज क्यों रख दिया, चार्ज क्यू अपन और येलो से ले लेते हैं, चलो तो अब येलो दिखेगा नहीं यार, रेड से लेते हैं, ठीक है ना। अगर हमने चार्ज क्यू रखा तो अब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हमने चार्ज क्यू रखा तो उसके ऊपर फोर्स लगती है क्यू ई, ध्यान देना वेक्टर का साइन, क्यू इंटू ई, तो पॉजिटिव चार्ज है तो ई की डायरेक्शन में भागेगा, नेगेटिव चार्ज है तो ई के अपोजिट भागेगा, इसलिए मैंने वेक्टर लगा दिया। तो F equal to Q E, इस पे भी कई क्वेश्चन आए थे। इसको जनरली काइनेमेटिक्स के साथ में मर्ज कर देते हैं बच्चों, इसको जनरली काइनेमेटिक्स का क्वेश्चन बनाना होता है ना, उसके साथ मर्ज कर देते हैं कि यार एक ब्लॉक को दो कूलम का चार्ज दे रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की वैल्यू इतनी दे रखी है, अब बताओ कि इत-, कितने टाइम में कितना ये आगे भागेगा, क्या करेगा, ये नीचे इतना फ्रिक्शन है, या स्प्रिंग लगा देते हैं, ऐसे करके इसको क्वेश्चन को जोड़ देते हैं। तो वो मेनली मैकेनिक्स का क्वेश्चन होता है, लेकिन आपसे ये फॉर्मूले की टेस्टिंग करवा लेते हैं कि आपको ये फॉर्मूला पता है कि नहीं पता है, समझ गए। तो F equal to Q E, positive वाला इलेक्ट्रिक फील्ड में भागेगा, नेगेटिव वाला उसके अपोजिट भागेगा, ठीक है। चलो अब ये पैटर्न्स भी ले लिए हैं यार, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। दो पॉजिटिव चार्ज के चक्कर में फील्ड लाइंस ऐसी होती हैं, दो पॉजिटिव चार्ज के चक्कर में फील्ड लाइंस ऐसी होती हैं, और पॉजिटिव और नेगेटिव के चक्कर में ऐसी होती है। इसको याद करने का ट्रिक बताता हूं, इससे जनरली आपके कोई से भी इलेक्ट्रिक फील्ड के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। देखना बहुत भयंकर ट्रिक है ये, ये मेरी मतलब खुद जो फिजिक्स की फील आती है ना, वैसे आई हुई फील है। देखो ये पॉजिटिव चार्ज जब अकेला था, ये पॉजिटिव चार्ज जब अकेला था भाई, तो इसकी फील्ड लाइन कैसी थी, देखना ध्यान से समझना। ये जब पॉजिटिव चार्ज अकेला था भाया, तो इसकी फील्ड लाइन कैसी थी, ऐसी थी ये, ठीक है ना। तो इसको अब ऐसा छचुंदर मानो जिसके बाल ऐसे हैं, ये, ये ऐसा छचुंदर है जिसके बाल ऐसे हैं ये, ठीक है। अब दूसरा छचुंदर आ गया, दूसरा छचुंदर आ गया, अरे वो पॉर्क्यूपाइन होता है ना, तो छचुंदर बोलते हैं शायद, या पता नहीं जो भी बोलते हो, उसके बाल भी ऐसे हैं ये, है ना। अब ये दोनों छचुंदर एक साथ आए, देखो फील आएगी तो कोई से भी क्वेश्चन हो जाएंगे। अब ये दोनों एक साथ आए तो मानो यार ये, ये जो है एक दूसरे को रिपेल करते हैं, positive positive repel each other. तो यार ये मान लो एक ब्लोअर चला रहा है, इधर वाला छचुंदर नंबर वन ब्लोअर चला रहा है, वो हवा, हवा फेंक रहा है उधर, भाग तू भाग तू भाग, ऐसा हवा फेंक रहा है उधर, तो इसके बाल कैसे हो जाएंगे यार। आप सोचो आप छचुंदर हो, मतलब अज्यूम कर लो, और आपकी तरफ हवा ऐसे आ रही है तो आपके बाल खड़े हैं अभी, तो वो ऐसे ऐसे पीछे भागेंगे ना वो, देखो तो इसके बाल कैसे पीछे भाग रहे हैं, इधर से ब्लो कर रहा है हवा को, और ये भी धक्का मारेगा तो ये भी हवा ब्लो करेगा, तो इस छचुंदर के बाल भी ऐसे हो जाएंगे। तो इसमें क्या करा करो, बालों से अज्यूम करके आप इसको समझ सकते हो, ठीक है ना। कोई ज्यादा चार्ज वाला छचुंदर है तो उसके ज्यादा बाल होंगे, ठीक है ना, कोई कम चार्ज वाला छचुंदर उसके कम बाल होंगे, वो तो number of field lines charge से उतनी ओरिजिनेट करती है, इतना चार्ज का मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब आपको ये समझने में दिक्कत नहीं आएगी, ये दो छचुंदर क्या कर रहे हैं, ये ब्लोअर नहीं, ये खींच रहे एक दूसरे के बाल एक दूसरे की तरफ, ये positive negative attract each other, है ना। तो यार पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, तो ये बाल एक दूसरे के खींच रहे हैं आपस में, इसलिए ये एक दूसरे के बाल इनके मर्ज हो गए। तो कोई भी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के कारण से आप ऐसा बना सकते हो। सर आप कैसे कैसे पढ़ाते हो, मतलब ये तो अजीब ही तरीके हैं। अरे यार ये याद रहते हैं एग्जाम में, सही बता रहा हूं मैं। और इनसे फील आती है फिजिक्स की भी, इनसे तो आती है यार फिजिक्स, वही जो दीवाना बना दे यार, और क्या चाहिए लाइफ में। चलो electric field line का झंझट खत्म, रिवाइज हो गया वो मोटा मोटा जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले थे। इलेक्ट्रिक फ्लक्स पे आ जाते हैं फटाफट से। फ्लक्स होता है E dot A, electric field dot area vector, area vector है ना, एरिया वेक्टर उसके परपेंडिकुलर होता है, तो ये डॉट प्रोडक्ट हो गया E A cos theta which is E A perpendicular. A perpendicular क्या होता है, प्रोजेक्शन होता है, ए परपेंडिकुलर प्रोजेक्शन होता है। कई बार क्वेश्चन में आपको ए परपेंडिकुलर दे देते हैं। सुपर फास्ट, ठीक है, समझ गए। तो E dot A, E A cos theta और ई ए परपेंडिकुलर, इसका मतलब जो परछाई आ रही है ना इसकी, अगर आपने दीवार लगा दी तो इसकी जो परछाई आएगी ए परपेंडिकुलर, ठीक। चलिए अब भाई, अब क्लोज सरफेस से कितना लिंक्ड होता है, ई डॉट डी का इंटीग्रल करना पड़ता है। ये मान लो कोई सा क्लोज सरफेस है यार, ये कोई सा क्लोज सरफेस है, यहाँ पर ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसी है, ऐसी है, ऐसी इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ई डॉट डी ए करते जाओ आप छोटे छोटे उसमें और इंटीग्रेट कर दो, तो क्लोज लूप से ये नेट फ्लक्स होता है। गॉस लॉ इसी पे बेस्ड है, ध्यान रखने वाली बात यह है इसमें, ठीक है ना। और ये चीज है ई डॉट डी का इंटीग्रेशन है sigma Q inside by epsilon naught, अंदर अंदर के चार्जेस का sum divide by epsilon naught equal to integration E dot D, जहां पर ई नेट ई एफ आई है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड पांचों के चक्कर में आएगी, लेकिन आएंगे अंदर वाले ही। अब अगर इसका आपको कारण जानना है ऐसा क्यों, अभी डिस्कस नहीं करेंगे, सुपर फास्ट है ये रिवीजन, तो ये आप लेक्चर देख लें esaral का, उसमें पूरा फील के साथ में समझाया है ऐसा क्यों होता है, क्यों इनसाइड वाले और ई टोटल होती है। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड अभी तक की ये है भाई लोगों, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड अभी तक की ये है। इसके ऊपर लगभग हर पांच साल में एक बार क्वेश्चन आ जाता है, और अगर हम एक ना एक शिफ्ट में तो इनके ऊपर क्वेश्चन आया है किसी ना किसी फॉर्मेट में, तो यहां थोड़ा सा हम ज्यादा टाइम स्पेंड करने वाले हैं, थोड़ा सा स्पेंड करेंगे। और एक ट्रिक भी बताऊंगा याद कैसे रखते हैं। इस स्लाइड को जरा अच्छे से देख लो आप एक बार। ये क्या है, EFI due to uniformly charge thin spherical shell, एक शेल है। ये मसाला बनाने में ना बहुत समय लग गया, फॉर्मूले, फिर उनके डायग्राम्स, फिर फॉर्मूले, then diagrams. Diagram इसलिए बताएं ताकि आपकी आंखों में अभी के अभी छप जाएं, ये आप भूलने नहीं चाहिए, ये आपको इसके बाद में रिवीजन करने की जरूरत नहीं पड़े इलेक्ट्रोस्टैट की, ऐसी मेरी इच्छा है यार, ठीक है ना। देखो तो uniformly charge thin spherical shell के लिए एक बार पहले आप लोग पढ़ लो, फिर बताता हूं। हम्म, तो भाई जो ईएफआई है ना, थिन स्फेरिकल शेल के कारण से, वो देखो अंदर जीरो है, अंदर जीरो है और बाहर एक पॉइंट चार्ज की तरह से बिहेव कर रही है, K Q by R square की तरह से बिहेव कर रही है बाहर की तरफ। मतलब ये बाहर ऐसे बर्ताव कर रही है जैसे कि यहाँ पर एक पॉइंट चार्ज क्यू रखा हुआ हो, तो इसका K Q by R square, इसका ग्राफ ऐसा होता है। ग्राफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा चुके हैं इसके ग्राफ। तो भाई जीरो से लेकर स्टार्ट करें तो अंदर जीरो होती है और बाहर फिर K Q by R square discontinuity आती है यहाँ पर, K Q by R square इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है और जस्ट फिर ये जीरो की तरफ जाती है आर इक्वल टू इन्फिनिटी पे, ठीक है। अगर हम अभी सॉलिड स्फीयर की बात करें तो सॉलिड स्फीयर में क्या होता है, सॉलिड स्फीयर में डिसकंटिन्यूटी नहीं आती है, डिसकंटिन्यूटी नहीं आती है। तो यार सेंटर पे तो जीरो होगी ही सही। ट्रिक क्या है इसको याद करने की, इसके ग्राफ को कि ये ऐसे जाता है। देखो सेंटर पे तो सिमेट्री के कारण से जीरो होगी और जस्ट बाहर निकलते ही K Q by R square होगी। ध्यान से समझना, K Q by R square होगी जस्ट बाहर निकलते ही। तो यार फील्ड को जीरो से लेकर K Q by R square तक तो पहुँचना ही है, फील्ड को जीरो से K Q by R square तक तो पहुँचना ही है ना, पहुँचना ही नहीं पहुँचना है। तो भाई जो फील्ड है वो K Q by R square कैसे पहुँचे बिना टूटे, तो वो स्ट्रेट लाइन में पहुँचती है। इस पे स्ट्रेट लाइन की तरह से फील्ड होती है, फिर वो वापस से बाहर तो पॉइंट चार्ज की तरह से हो जाती है K Q by R square. तो इन दोनों के ग्राफ में कंफ्यूज ना दोनों, देखो जनरली दोनों ऑप्शंस दिखते हैं जब भी क्वेश्चन आता है। तो यार जो हॉलो है उसके अंदर जीरो और जो सॉलिड है उसके अंदर जीरो से स्टार्ट करते हुए स्ट्रेट लाइन में जाती है, फिर तो वापस से वो <coughs> वन बाय are square की तरह से कम हो जाएगी, ठीक है। अब अंदर का Formulas क्या होता है, लीनियर Formulas है। देखो तो rho R upon three epsilon naught, rho R upon three epsilon naught, ठीक है। अंदर का जो Formulas है वो है rho R upon three epsilon naught, right. तो अभी ये लीनियर है, देखो छोटे आर की तरह से वेरी कर रहा है, ये छोटे आर की तरह से वेरी कर रहा है, और आर इक्वल टू आर पे आते ही से ये rho R by three epsilon naught हो जाएगा और बाहर K Q by R square हो जाएगा। स्फीयर में एक ट्रिक ये बताता हूं और एक और, रो के साथ में वन अपॉन थ्री आता है, रो के साथ में वन अपॉन थ्री आता है, और जब सिलेंडर आएगा ना वहां वन अपॉन टू आएगा। कारण क्या है इसका, एक ट्रिक की तरह से समझ लो या लॉजिक लगता है लेकिन अभी लॉजिक नहीं बता रहा। वॉल्यूम क्या होती है, देखो वॉल्यूम होती है फोर बाय थ्री, नीचे थ्री आता है ना, तो इसमें भी आप ये मानो इसलिए कारण से वन बाय थ्री आ रहा है यहां पर, ठीक है। तो इसमें rho R by three epsilon naught, फिर K Q by R square हो जाता है। ग्राफ याद हो गया, आगे बढ़े, ठीक है। चलो नाउ भाई अब जो है, अब कई बार ये क्वेश्चन आ जाते हैं कि कटा फटा कटी फटी डिस्क दे देते हैं हमको, भाई हमको डिस्क काट के दे दी, डिस्क काट के दे दी, तो भाई अब क्या करें, तो यार इसमें जो कटा हुआ पार्ट है ना उसको माइनस रो से सॉल्व कर लेना होता है। तो एक पॉजिटिव डेंसिटी ले लो, नेगेटिव डेंसिटी ले लो और सॉल्व कर लो, दो का मिक्स करके पॉजिटिव एंड नेगेटिव, ठीक है, राइट। तो अब जो है एक चीज जो कई बार आ चुकी है, ये एडवांस में भी आ चुकी है, मेन में भी आ चुकी है, neet में भी आ चुकी है, ये रिजल्ट सब याद रखेंगे। सॉलिड स्फीयर के अंदर, सॉलिड स्फीयर के अंदर जो कैविटी होती है, मैं फिर बता रहा हूं, ये आपको प्रूफ आता हो नहीं आता हो, ये आपको याद जरूर होना चाहिए। सॉलिड स्फीयर के अंदर जो कैविटी होती है उसके अंदर जो फील्ड होती है वो rho D by three epsilon naught होती है।
आपने rho R by three epsilon naught याद रखा था, यहाँ rho D by three epsilon naught याद रखो। डी क्या है, एकदम डिस्टेंस है इस कैविटी के सेंटर का इस स्फीयर के सेंटर से, ये डिस्टेंस है डी। तो rho D by three epsilon naught inside the cavity हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है। इसको जरूर से ध्यान रखना, this is really really important. आपके अगर एग्जाम में आ गया तो आप देखना, वहाँ याद करोगे सारांश सर ने बताया था, और मेरे चार नंबर जो हैं एक सेकंड में चित्त हो गए, क्योंकि आपको डिराइव करने की जरूरत नहीं है, दो तीन बार आ चुका है, इसलिए मैंने स्पेसिफिकली वाला पार्ट लिया है rho D by three epsilon naught. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। नाउ अब हम जरा सिलेंडर पे आ जाते हैं भैया। तो हमारा जो सिलेंडर है उन महाराज की क्या स्थिति है देखें जरा। तो जैसे स्फेरिकल शेल में होता है, जैसे स्फेरिकल शेल में होता है, बिल्कुल सिलेंडर में भी वैसे ही होता है, बस वन बाई are का वेरिएशन होता है। देखो ध्यान से समझना, देखो इसको कैसे याद रखें सर कि वहाँ तो जो है पॉइंट चार्ज की तरह से K Q by R square लिया है आप, लेकिन यहाँ तो वन बाई are का वेरिएशन हो रहा है बाहर। यार ये सिलेंडर कैसा दिखता है आपको, दूर से देखोगे तो सिलेंडर एक इनफाइनाइट वायर की तरह से दिखेगा ना, बहुत दूर जाके देख रहे हैं तो एक सिलेंडर एक इनफाइनाइट वायर दिखेगा नहीं दिखेगा। और इनफाइनाइट वायर के चक्कर में नालायक को फॉर्मूला भूलना मत, क्या याद करा फॉर्मूला, इनफाइनाइट वायर के चक्कर में आर डिस्टेंस पे कितना होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड, बताओ फटाफट से, फटाफट से सब लोग बताओ कितना होता है। Yes, two K lambda by R, two K lambda by R होता है। तो देखो वन बाई are का वेरिएशन आ रहा है, इसलिए इसमें भी वन बाई are का वेरिएशन आता है। तो होलो सिलेंडर के अंदर जीरो होती है, ये होलो सिलेंडर अंदर से खाली है, इसके सरफेस में चार्ज है, इसलिए सिग्मा आ गया, सरफेस चार्ज डेंसिटी आ गई यहाँ पर, तो ये जीरो और ये ऐसा, ये भी ग्राफ इंपॉर्टेंट है। तो होलो स्फीयर और होलो सिलेंडर का ग्राफ दिखने में सिमिलर होता है, बस होलो स्फीयर का वन बाई are square होता है और होलो सिलेंडर का वन बाई are से वेरी होता है। मेनली ये ग्राफ याद रख लेना, ये फॉर्मूला तो आप टू के बाई टू के लेमडा बाई are का भाई है फॉर्मूला, ये लेमडा को सिग्मा के टर्म्स में लिखना अगर आप जानते हैं तो ये फॉर्मूला निकाल सकते हैं। मेन है वन बाई are की डिपेंडेंस, ठीक है। इसी तरह से सॉलिड जो सिलेंडर होता है, सॉलिड सिलेंडर का मतलब जो अंदर से भी पूरा भरा हुआ हो, ये इनफाइनाइट सॉलिड सिलेंडर की बात हो रही है, वैसे फाइनाइट कोई पूछता नहीं है तो ठीक है। तो अब इसके साथ भी वही समस्या है, सेंटर पे तो जीरो होनी है, सेंटर पे तो जीरो होनी है, जीरो से लेकर rho R by two epsilon naught तक कैसे पहुँचे, सेंटर से जीरो से लेकर फाइनाइट तक कैसे पहुँचे, तो स्ट्रेट लाइन एंड अगेन ऐसा, स्ट्रेट लाइन अगेन ऐसा। तो देखो सॉलिड सिलेंडर सॉलिड स्फीयर के ग्राफ सिमिलर हैं, सेम नहीं बोल रहा हूँ मैं, मेरे को कोट मत कर देना बाद में कि सर आपने बोला तो सेम होते हैं, अरे नालायकों सिमिलर होते हैं। यूँ जाएगा फिर वो फिसल पट्टी की, मतलब वो ऐसे वाटर पार्क में जो वो स्लाइड होती है ना उसकी तरह से जाएगा, फिर वो ये वन बाई are की तरह से जाता है, देखो वन बाई are की तरह से जा रहा है और वो वन बाई are square की तरह से जाता है, और यहाँ पे नीचे टू आता है, टू सिलेंडर है ये, है ना, ठीक है। चलो ये तो इंपॉर्टेंट है ही सही, सिंपल है। इनफाइनाइट शीट के चक्कर में sigma by two epsilon naught electric field होती है।
इलेक्ट्रिक फील्ड जो है sigma by two epsilon naught होती है इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज शीट की तरह से, ठीक है। चलिए पोटेंशियल एनर्जी एक बार फटाफट से स्लाइड्स पढ़ लो, फिर बताता हूँ, ये तो सिंपल है। अब हम एक सिंपल पार्ट की तरफ जा रहे हैं, पोटेंशियल एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, जो कि सिंपल होता है, ठीक है। Electric field generally tough part होती है यार, इलेक्ट्रिक फील्ड याद रखना वगैरह, लेकिन अगर पोटेंशियल और इनसे क्वेश्चन आ जाए तो छोड़ना नहीं है हमको, ठीक। चलो तो यार सिंपल है, चालू करते हैं। Potential energy of system of two point charges, दो पॉइंट चार्जेस के चक्कर में कितना होता है, K Q one Q two by R. अब सर एक फॉर्मूला याद करा था, K Q one Q two by R square, force का करा था वो नालायकों, ये पोटेंशियल एनर्जी का है, इसमें वन बाई आर आता है। सर इसकी भी ट्रिक बता दो। अबे कितनी ट्रिक पूछोगे आज आज में, चलो बता देता हूं फिर भी एक बार। देखो फोर्स डायमेंशन से एनालिसिस कर लेते हैं। फोर्स हमने पढ़ी थी K Q one Q two by R square, force पढ़ी थी हमने K Q one Q two by R square, ठीक है। वर्क एनर्जी पावर बेसिक अगर हमने पढ़ा हो तो force into distance, force into distance, अरे डिस्प्लेसमेंट होता है यार, बच्चे की जान होगी ठीक है, पर डिस्टेंस बोल रहा हूँ, डायमेंशन की बात कर रहे हैं। That is equal to work done, that is equal to energy, that is equal to potential energy, dimension की बातें हो रही है। तो एक डिस्टेंस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो एक आर यहां से तोड़ के इधर लेके जाओ, तब जाके पोटेंशियल एनर्जी का बनेगा, इसलिए ये आर आ रहा है यहां पर, K Q one Q two by R, ठीक है। electrostatic फोर्स का जो वर्क डन होता है वो माइनस डेल्टा यू के बराबर होता है, work done equal to minus delta U. Work done by electrostatic force in a close loop is zero. अगर कोई electrostatic फोर्स जो है क्लोज लूप में किसी चार्ज को घुमा के लेके आ रही है तो वर्क डन जीरो होगा, कंजर्वेटिव फोर्स होती है ये, समझ ही गए होंगे सब लोग, ठीक है। और electrostatic फोर्स की जो वर्क डन है वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन में डिपेंड करती है, पाथ पे डिपेंड नहीं करती है। जनरली इतने सिंपल सवाल इस पे आते नहीं है, लेकिन अगर आ जाए तो बोनस समझ लेना यार, ये यहां से लेकर ये यहां तक ले जाने का ये रास्ता, ये रास्ता, ये रास्ता, सब में वर्क डन सेम होगा, ज्यादा टाइम ही लगाएंगे इसमें। आगे बढ़ो। electric potential क्या होता है, you by Q. अब ये इंपॉर्टेंट है, U by Q potential generally important है। सबसे ज्यादा क्वेश्चंस ओवरऑल देखें तो पोटेंशियल पे ही बनते इलेक्ट्रोस्टैट में देखें तो, है ना, कहीं ना कहीं तो पोटेंशियल घुसा ही देते हैं। तो you by Q, तो पॉइंट चार्ज के चक्कर में कितना होता है, के क्यू बाई are. देखो अगेन इलेक्ट, अब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, electric field K Q by R square होती है, है ना। अब यहां पर एक आर कम हो जाता है पोटेंशियल में, तो जो रिश्तेदारी फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी में होती है ना, एक आर कम की, वैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में भी सेम तरह से होती है, एक आर कम की, ठीक है। एग्जैक्ट फॉर्मूला नहीं होता है लेकिन डायमेंशनली समझ लेना, ठीक है। सिस्टम ऑफ चार्ज के चक्कर में, अच्छा भैया हाँ ये स्केलर क्वांटिटी होती है, तो ये स्केलर की तरह से जुड़ती है, ठीक है। Centre of thin spherical charge shell, अगर एक थिन शेल है तो उसके सेंटर पे कितनी होगी सर, जीरो होगी। लप्पड़ पड़ेगी नालायक अगर किसी ने जीरो बोली तो पोटेंशियल, ये गलती करी ना, मतलब महापाप है गलती करना ये। अरे नालायकों सर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो बताई थी, अरे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, पोटेंशियल जीरो नहीं होती है। Potential is a scalar quantity, potential is a scalar quantity. एक मैंगो किसी ने इधर से दिया, दूसरा मैंगो किसी ने इधर से दिया, तो आपके पास में दो मैंगो होंगे कि जीरो मैंगो होगा, आपके पास में दो मैंगो होंगे कि जीरो होगा, जो गधा जीरो बोलेगा उसको जीरो ही मिलेगा। अबे दो मैंगो होंगे ना, स्केलर क्वांटिटी है, तो यार इसके चक्कर में छोटा K Q one by R, K Q two by R, K Q three by R, तो के क्यू बाई आर, बहुत गलती करते हैं बच्चे ये। सो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, जय हिंद, पोटेंशियल जीरो, जय हिंद। अबे पोटेंशियल के क्यू बाई आर होता है, ठीक है। चार्ज रिंग के, अब अगेन वो चार्ज रिंग वाला फंडा आ गया, चार्ज रिंग के सेंटर पे के क्यू बाई आर होता है, सारा, सारा जो चार्ज है वो आपके डिनोमिनेटर में वन बाई आर आना चाहिए पोटेंशियल में, के क्यू बाई आर के हिसाब से सोचो तो ऊपर एक्स नहीं आया, याद रहेगा ना, गलती नहीं करोगे ना। अब जनरली बच्चे गलती करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में, दोनों का फॉर्मूला गपागप खा जाते हैं। ट्रिक बता दी ना यार। अब अगर किसी ने जेईई मेन में सारांश सर का नाम बदनाम किया तो वहीं आके पिटाई होगी अब तो, ठीक है। ट्रिक बता दी, एक्स नहीं है, एक्स जीरो रख के देख लो, ठीक है। यहाँ पर नहीं आ रही जीरो, के क्यू बाई आर आ रही है, ये फॉर्मूला सही है। और सर नीचे थ्री बाई टू आएगा, वन बाई टू आएगा, क्या आएगा, वन बाई आर होना चाहिए, इसलिए इसका अंडर रूट है स्क्वायर का, समझ गए ना। चलो थोड़ी सी गति बढ़ाते हैं अब, ठीक है। चलो अब ये तो याद करने वाला ही है यार, पोटेंशियल डेल्टा वी जो होता है वो integration E dot D R होता है, माइनस साइन के साथ में, तो minus integration E dot D R, ठीक है। तो V final minus V initial, minus sign के साथ में ई एक्स डी एक्स, ई का X component, Y component, Z component, correspondingly E X Y Z के साथ में इंटीग्रेट हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को इंटीग्रेट कर दोगे तो पोटेंशियल आ जाएगी। जैसे फोर्स को इंटीग्रेट कर देते हैं ना, integration F dot D S, तो वर्क डन आ जाता है ना, या एनर्जी आ जाती है, या वर्क डन आ जाता है। उसी तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड को अगर आप डी आर के साथ में इंटीग्रेट कर दोगे तो पोटेंशियल आ जाएगा, but with a minus sign. Sir minus का क्या फंडा है, ये भी ट्रिक बता दो। अरे नालायक को माइनस का ये फंडा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में जाते हैं तो पोटेंशियल घटता है। देखो इसके लिए मैं एक डायग्राम बनवाया आपके लिए, ये समझाने के लिए कि देखो फील ले लो थोड़ी सी, ये जरूरी है, सुपर रिवीजन में इसकी फील जरूरी है। देखो बहुत बच्चे गलती करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू फाइव वोल्ट पर मीटर, इसका मतलब क्या है, फाइव वोल्ट पर मीटर, हर मीटर चलने पे पांच वोल्ट कम होती जाएगी, हर मीटर चलने पे पांच वोल्ट कम होती जाएगी। तो देखो पच्चीस, बीस, पंद्रह, दस, पांच, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में जाते हैं तो पोटेंशियल घटता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में जाते हैं तो पोटेंशियल घटता है। Potential, electric field is rate of change of potential, rate of change of potential है, इसलिए इसका यूनिट वोल्ट पर मीटर होता है, वोल्ट पर मीटर होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट। तो minus D V by D R होता है। कैसे एक दूसरे से कनेक्टेड है ना, थोड़ा सा वो देख लो जैसे आप, ठीक है। जैसे देखो फोर्स से इलेक्ट्रिक फील्ड, फोर्स से electric field F by Q equal to E, बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, सारी क्वांटिटीज अभी तक जितनी बनी ना सब कनेक्टेड है। ई से वी तक कैसे पहुंचना है, minus E dot D R से, वी से यू तक कैसे पहुंचना है, U equal to Q into V. अच्छा ये फॉर्मूला रह गया अपना यार, हाँ अभी बता देता हूँ। तो U is equal to Q into V, U is equal to Q into V होता है, पता है हमको, U is equal to Q into V है ना। और फिर यू से डब्ल्यू तक कैसे पहुंचते हैं, W equal to minus delta U, W equal to minus delta U. इसी तरह से रिवर्स ऑर्डर में भी आप इस तरह से पहुंच सकते हो। तो जनरली क्या होता है, जनरली क्वेश्चंस कैसे फ्रेम करे जाते हैं, इनमें से आपको कोई एक क्वांटिटी दे देंगे और दूसरी क्वांटिटी पूछ लेंगे। तो आपके मन में चेन होनी चाहिए कि मेरे को अगर ई से यू तक पहुंचना है तो मैं पहले ई से वी पहुंचूंगा और फिर वी से यू पहुंचूंगा।
समझ गए? ठीक है, चलो ऑसम, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एक बार चैट्स भी पढ़ लेता हूँ यार मैं। हम्म, कोई स्टूडेंट से बता दो कि पीडीएफ नोट्स कहाँ मिलेंगे। <laughs> अरे पीडीएफ नोट्स इसकी आपको पूरी पीडीएफ दूंगा, आप चिंता मत करो, ठीक है, don't worry about that. और आपके पास माइंड मैप्स की पीडीएफ तो है ही सही, तो वो मिल जाएंगे आपको। अभी तक मामला एक बार बताओ, स्पीड सही है, मजा आ रहा है, याद हो गए? एक बार मेरे को चैट में बता दो फटाफट से। मैं चैट पढ़ रहा हूं, धुआंधार, क्या बात है, क्या बात है sir, nice work, thank you so much बेटा, फोड़ देंगे, बिल्कुल फोड़ देंगे, गजब सर, मजा आ रहा है, शाबाश, थैंक यू सो मच। तो ये स्पीड सही है ना बिल्कुल एकदम? बच्चों एक बार स्पीड बता दो फटाफट से भाई, ये स्पीड बच्चों सही है ना? सब लोग एक बार ऐप में ही बता दो, स्पीड सही है ना बच्चों? ऑसम, तो पूरी सीरीज अपन इसी, इसी, इसी उससे चला लें, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब तो आप करते रहना और दोस्तों को भी बताना। देखो यार जितने बच्चे देखते हैं ना, मेरा मन उतना कुछ हो जाता है कि यार जो हमने मेहनत करी वो बच्चों तक पहुंच तो रही है, दिन रात ये मेहनत करी यार इसके लिए तो भाई सही बता रहा हूँ, इतनी मतलब so many hours and hours of work in this. आप देखो पूरा कंसाइज करके एक जगह, ऐसी यार कहीं पर भी नहीं है, और वो भी सब टाइप्ड। मैं यार बोर्ड पे लिख क्यों नहीं रहा हूं, एक बार बताओ, मेरे लिए कितना आसान होता, कुछ प्रिपरेशन की जरूरत नहीं होती, याद तो है ही सही सब कुछ, लिखते जाओ लिखते जाओ यार, आपका टाइम बचा रहा हूं मैं उसमें। उसमें पता है आपका इतना टाइम जाता है क्योंकि मैं लिखता पूरी चीजें, उतनी देर में तीन गुना टाइम लगता, और हमारे पास टाइम ही तो नहीं है अभी यार। इसलिए बच्चों इतनी मेहनत करके पूरा टाइप्ड और वो लेके आए हैं ताकि सटासट सटासट ट्रेन चलती रहे, ठीक है। चलिए अब electric potential, again this is important. ये जो हॉलो स्फीयर और सॉलिड स्फीयर है, इनके ग्राफ जनरली इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो अब पोटेंशियल देखें अगर अपन यूनिफॉर्मली चार्ज थिन स्फेरिकल शेल, तो मेरे पास में शेल है एक, अगेन शेल है। अब सर सेंटर पे जीरो कोई नहीं बोलेगा, सही बता रहा हूं, ये तो जेईई मेन में ना वही सेंटर पर रह के आपकी पढ़ाई होगी। सेंटर पे बोलो सर जीरो, अबे सेंटर पे के क्यू बाई आर, क्योंकि हर वो है। अब इसमें क्या होता है, और जस्ट बाहर भी, जस्ट बाहर भी देखना, जस्ट बाहर भी पॉइंट चार्ज की तरह से बिहेव करेगा, जस्ट बाहर भी, तो यार यहाँ भी के क्यू बाई आर, तो यार अंदर भी के क्यू बाई आर, बाहर भी के क्यू बाई आर, और ये कंटिन्यूस है, तो यार ये कंटिन्यूस है तो स्ट्रेट लाइन कर भी तो आएगा, ये कंटिन्यूस है तो स्ट्रेट लाइन कर भी आएगा के क्यू बाई आर का, ठीक है। और उसके बाद में तो घटना चाहिए, के क्यू बाई छोटे आर की तरह से पॉइंट चार्ज की तरह से बर्ताव करता है स्फेरिकल शेल और सॉलिड स्फीयर। बाहर निकलने पर, बाहर निकलने पर स्फेरिकल शेल और सॉलिड स्फीयर जो है वो पॉइंट चार्ज की तरह से बर्ताव करता है, ठीक है। चलो तो के क्यू बाई आर बाहर और अंदर K Q by capital R, capital R radius है और छोटा आर डिस्टेंस है, ठीक है। अब मेन दिक्कत आती है ये याद करने में, ये बड़ा खूंखार होता है यार, ये बड़ा जो है ना मतलब ये, ये खूंखार होता है, दांत वाला होता है, ये बहुत खतरनाक होता है ये, है ना।
ये याद नहीं होता, मुझे भी सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इसमें आती थी इसको याद करने में, बड़ा नाइटमेयर था ये। और मैंने इसको टुकड़ों में याद कर रखा था यार कि आर के बाद अगर सॉलिड स्फीयर के बाहर में निकलूंगा तब तो यार पॉइंट चार्ज की तरह से बिहेव करेगा, या तो पॉइंट चार्ज की तरह से बिहेव करेगा के क्यू बाई are का फॉर्मूला। तो यहाँ तो जिंदगी आसान हो गई, तो बाहर तो देखो के क्यू बाई are की तरह से ही आ रहा है। अब अंदर क्या होता है इसमें, अंदर, अंदर सर जीरो, सर अंदर जीरो जीरो, पिटाई होने वाली है, अंदर जीरो नहीं होता है। अंदर तो भाई सारे चार्जेस का मिला के होएगा ना, तो ये कुछ इधर होएगा और इससे कम होता है, ये इससे कम होता है क्योंकि सारा चार्ज बाहर ही नहीं है, कुछ बीच में भी है, डिटेल में नहीं जा रहा हूं, ठीक है। तो अंदर ये, ये वाला होता है, जस्ट जीरो पे देखोगे तो rho R square by two epsilon naught, ये बहुत रेयर आता है, याद रखना चाहो तो रख लो, नहीं तो ठीक है। और जब आर पे आते हैं तब तो के क्यू बाई are हो जाता है, K Q by capital R, और उसके बाद में वन बाई are. Graph याद रखना बस बच्चों, ग्राफ मत छोड़ना, ठीक है, ग्राफ is important. तो इसका यूं जाके यूं आता है, ये यूं जाके यूं आता है ये, ठीक है। चलिए, इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होते हैं, जिनके सेम पोटेंशियल होते हैं एवरी पॉइंट पे, और इलेक्ट्रिक फील्ड इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होती है। जैसे अगर हम स्फीयर की बात करें, सॉलिड स्फीयर की बात करें, तो यार ये जो सरफेस है, ब्लू से बना रहा हूं सरफेस को, ये जो सरफेस है इक्विपोटेंशियल सरफेस है, जो यहाँ से आर डिस्टेंस की दूरी पर है ना, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस है, इसके हर पॉइंट पे पोटेंशियल सेम है, उसे इक्विपोटेंशियल सरफेस कहते हैं। तो इस स्फीयर के लिए इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होते हैं, बाहर वाले स्फीयर्स होते हैं और अंदर वाले भी होते हैं, ठीक है ना, उन सबकी पोटेंशियल हर पॉइंट पे सेम होती है। तो ये एक इक्विपोटेंशियल सरफेस, ये एक equipotential process surface. Electric field perpendicular होती है इलेक्ट्रिक, उसके इलेक्ट्रिक फील्ड को अगर मैं अलग कलर से बनाऊं बच्चों, तो अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड को स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड बनाए, स्फीयर की इलेक्ट्रिक फील्ड बनाए, अ, किससे बनाए, ग्रीन से बनाते हैं, ठीक है ना, तो यार इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो ऐसे होती है देखो, ठीक है, तो वो इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होती है, राइट। ये कई बार ऑब्जेक्टिव में आ जाता है स्टेटमेंट, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। चलिए ऑसम, डायपोल पे पहुंच गए, नियरली लास्ट पार्ट, जैसा मैंने प्लान करा था बिल्कुल वैसा चल रहे हैं। मैंने ऐसा सोचा था लगभग एक सवा एक घंटे पांच मिनट दस मिनट के अंदर में अपन इलेक्ट्रोस्टैट खत्म कर लेंगे, उसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी और कैपेसिटर पे कूदेंगे। हिम्मत नहीं हारनी है, देखो बने रहना है। देखो मैंने पानी भी नहीं पिया है, जैसे बोला था ना बिल्कुल चैप्टर के बाद ही पीऊंगा, गला सूख रहा है पर चैप्टर के बाद ही पीऊंगा। यही मजबूती की निशानी है, उठना नहीं है। देखो चाहे कम समझ में आ रहा हो, हमारा वीक चैप्टर हो, डरो मत, मैं सही बता रहा हूं। अगर आपके एक भी फॉर्मूला दिमाग में चमक गया, एक भी ट्रिक अप्लाई होगी ना, प्लस फोर नंबर मिलेंगे आपको सीधे। आगे बढ़े, ऑसम। हम्म, इलेक्ट्रिक डायपोल पता है हमको यार क्या होता है, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिक जो डायपोल है, डायपोल मोमेंट जो है, दो चार्जेस का जो पेयर होता है माइनस और प्लस का डी डिस्टेंस की दूरी पर, वो डायपोल कहलाता है, और ये क्यू इंटू डी होता है ये, ठीक है। चलिए ऑसम मैक्स, एक्सियल पोजीशन पे अब डायपोल के चक्कर में फील्ड पोटेंशियल ये सारी चीज रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से, ठीक है। तो देखो डायपोल की दो पोजीशंस होती है इंपॉर्टेंट, है ना, दो पोजीशंस इंपॉर्टेंट होती हैं, एक एक्सियल पोजीशन और एक इक्वेटोरियल पोजीशन। एक्सियल पोजीशन मतलब इसके एक्सिस पर और इक्वेटोरियल मतलब एक्सिस के परपेंडिकुलर। तो एक्सिस के यहां पर देखेंगे अगर अपन, तो कई बच्चों को एक गलतफहमी होती है कि सर देखो प्लस क्यू की भी फील्ड है, माइनस क्यू की भी फील्ड है, प्लस क्यू की भी फील्ड है, माइनस क्यू की फील्ड है, सर जीरो होनी चाहिए ना, नहीं, प्लस क्यू के नजदीक है, माइनस क्यू से दूर है, तो दोनों का मैग्नीट्यूड में डिफरेंस होता है, इसलिए जो फील्ड होती है two K P by R cube होती है। अगेन यहां पर आपको एक ट्रिक की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आप अभी तक याद करते हुए आए हो कि इलेक्ट्रिक फील्ड तो वन अपॉन are square होता है, के क्यू बाई are square होता है। यहां बच्चे कहां फेल होते हैं, वो आर स्क्वायर लिख देते हैं, जबकि डायपोल में आर क्यूब है। यहां पर सतर्क रहना है, सावधान, डायपोल आते एंटीने खड़े हो जाने चाहिए। आर क्यूब क्यों होता है सर यहां पर? देखो आपको बताया था डायमेंशन एनालिसिस हमेशा मदद करता है। हमने एक पॉइंट चार्ज की फील्ड देखी थी के क्यू बाई are square, तो यार के के बदले तो के, ये टू तो चलो फैक्टर है, है ना। अभी पी में देखो, पी में एक चार्ज इंटू डिस्टेंस है, ये जो पी है ना ये मोमेंटम नहीं है, डायपोल मोमेंट है, चार्ज इंटू डिस्टेंस। तो यार यहाँ पर एक चार्ज इंटू डिस्टेंस लिखा हुआ है, क्यू इंटू एक डिस्टेंस लिखा हुआ है। अब मुझे नीचे तो चाहिए आर स्क्वायर, अभी मुझे नीचे चाहिए आर स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर चाहिए, लेकिन ये कमबख्त, कमबख्त नहीं मतलब हाँ, कमबख्त, कमबख्त डायपोल के कारण से एक डी आ गया ऊपर, एक कमबख्त डायपोल के कारण से डी आ गया, तो मुझे यार इसके इस कमबख्त डी को कैंसिल करने के लिए नीचे यार डिस्टेंस का क्यूब लेना पड़ेगा ना, तभी तो स्क्वायर बनेगा नेट, इसलिए यहां पर आर क्यूब आता है। याद रहेगा, याद रहेगा, लिख लेना इसको, डायपोल में इसलिए डिनोमिनेटर में आर क्यूब आता है। तो एक्सियल पोजीशन पे two K P by R cube, और जो पोटेंशियल होती है वो K P by R square होती है, वो K P by R square होती है। Potential K P by R square, electric field two K P by R cube होती है और potential K P by R square होती है। याद कर लेना फॉर्मूला ये, ठीक है। एक इक्वेटोरियल पोजीशन पे देखें तो पोटेंशियल जीरो होती है, कारण पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट से सेम दूरी पर है। देखो पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट से सेम दूरी पर है तो पोटेंशियल जीरो होती है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड अगर अपन देखें तो minus K P by R cube होती है, यहां पर टू का फैक्टर आता है, यहां पर कोई फैक्टर नहीं आता है, माइनस वन का फैक्टर आता है। माइनस क्या बता रहा है, डायपोल के अपोजिट डायरेक्शन में फील्ड है, डायपोल के अपोजिट डायरेक्शन में फील्ड है, वो आप डेरिवेशन देख के बिल्कुल आसानी से समझ सकते हो, ठीक है। मुझे जो याद करना था आर क्यूब क्यों आता है, ये टू याद रहता है बच्चों को और ये केपी याद रहता है, लेकिन ये आर स्क्वायर लिख देते हैं नहीं। तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड में आर क्यूब और पोटेंशियल में आर स्क्वायर, यहाँ एक एक आर बढ़ गया, या एक एक आर बढ़ गया, ठीक है। चलिए जनरल पॉइंट पे बात करें, K P cos theta by R square आता है, उसको अपन वेक्टर फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं, कॉस थीटा को डॉट प्रोडक्ट की तरह से, ठीक है। बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर रहा हूं, ठीक है। चलिए अब torque on uniform E, torque on uniform E, ठीक है। तो यार जो टॉर्क लगता है डायपोल पे जब इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं, अगर ये डायपोल है, डायपोल को मैं ग्रीन से बना रहा हूं, अगर ये डायपोल है जो कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है, जो कि रेड से बना रहा हूं, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये डायपोल है, तो इनके बीच में अगर एंगल थीटा है ना, तो जो टॉर्क लगता है वो लगता है पी क्रॉस ई। ये याद रखना, ये मैग्नेटिज्म में भी काम आएगा ये फॉर्मूला। तो torque equal to P cross E, torque equal to P cross E, P cross E, P cross E. तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या चाहती है, डायपोल तो मेरी डायरेक्शन में अलाइन हो जाए छोटा एंगल के थ्रू, तो ये डायपोल को अपनी तरफ टॉर्क लगा के घुमा लेगी ऐसे, ये डायपोल को ऐसे घुमा लेगी, ऐसे घुमा लेगी, ऐसे घुमा लेगी, ठीक है। डायपोल ऑसिलेट करेगा। एडवांस में टाइम पीरियड का क्वेश्चन भी आता है, है ना, मेन और neet में बहुत ज्यादा नहीं है, इसलिए मैंने टाइम पीरियड का फॉर्मूला नहीं लिया यहाँ पर, ठीक है। electric potential एनर्जी क्या होती है, P dot E, minus sign के साथ में, तो minus P dot E is potential energy, of electric dipole. Electric dipole की potential energy minus P dot E. तो जब दोनों अलाइंड होते हैं तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम होता है। यार पी ऑलरेडी ई के डायरेक्शन में है तो पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है माइनस पी ई। जब ये अपोजिट होता है तो ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होता है, पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है, और यहाँ पर ये पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है जब ई और पी परपेंडिकुलर होते हैं। ठीक है, समझ गए सर? थोड़े से थक गए, थोड़े से थक गए यार। इलेक्ट्रोस्टैट हो जाना तो फिर लेंगे एक ब्रेक, छोटा सा एकदम मेडिटेशन वाला ब्रेक लेंगे फिर एक। अरे यार मैं ही नहीं थका अभी, तुम कैसे थक गए यार? तुम्हारा तो एग्जाम आने वाले हैं। मैं तो आज सुबह से पांच बजे से काम कर रहा हूँ बिल्कुल एकदम, ये आपके लिए पूरा फाइनलाइज करने के लिए। थकना नहीं है किसी को भी, ठीक है? फोड़ के रहेंगे। देखो फोड़ना है ना तो जीवन में परिश्रम तो करना ही पड़ेगा, बिना तपस्या आराधना के कुछ नहीं मिलता है। तपस्या करनी पड़ती है, पसीना बहाना पड़ता है भैया, तब जाके ही कुछ कर पाते हैं। छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, दम ठोक के तैयारी करनी है एकदम अपने को, ऐसी की तैसी। ये तो छोटा सा एग्जाम है यार, जेई neet के एग्जाम है क्या? जिंदगी में इतने बड़े बड़े एग्जाम्स और देने हमको यार अभी तो। घबराओ मत आप, जब भी ऐसा लगना ज्यादा हो रहा है याद कर लो मैंने तैयारी चालू ही क्यों करी थी, वाई I started. मैं दो साल से, तीन साल से, एक साल से इस भट्टी में क्यों जल रहा हूं या जल रही हूं यार? इसलिए तो नहीं कि आप छोड़ूं, बिल्कुल भी नहीं। अब तो चमकने का टाइम आ गया है, अपना टाइम आ गया है। आपका जितना भी परसेंट सिलेबस हो ना, चिंता मत करो, मैं फिर बोल रहा हूं चिंता मत करो। चार मौके इस बार, जेई वालों के पास और neet वालों के पास भी दो मौके मिलने वाले हैं। ये टाइम हमारा है यार। जो मेहनत करने वाला बच्चा ना, जो सीरियसली पढ़ रहा है और जो वाकई मतलब जो चाहता है मेरा सिलेक्शन हो, उसको कोई रोक नहीं सकता। देखो एक बात बताओ यार, साठ सत्तर परसेंट पेपर जिन फॉर्मूले और उनके दम पर आता है वो हम पूरे रिवाइज कर ही रहे हैं ऑलरेडी। आपको डर क्या है? एक बात बताओ, आपके लिए आपके साथ आपके टीचर्स पूरी मेहनत कर रहे हैं, आपका तो हौसला एकदम ऐसा होना चाहिए, सर और पढ़ाओ, सर और पढ़ाओ, आग लगा दो। एक बार फटाफट से मुझे चैट में लिख के बता दो, सर आग लगा दो बिल्कुल एकदम। मेरा भी जोश जो एकदम ऑलरेडी सुपर हाई है वो और हाई हो जाएगा। आग लगानी है, लगा दो आज चैट बॉक्स में आग लगा दो। मैं देख रहा हूं कितने आग के जो है ना वो आ रहे हैं। आग लगानी है, रुकना नहीं है। देखो नॉन स्टॉप एक घंटा हो गया, एक घंटा छह मिनट हो गए, बोले जा रहा हूं और पूरा करा के उठूंगा आज मैं करंट इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटर भी, आपको चिंता मत करो। आग हमको लगानी है, है ना। और मैं बता रहा हूँ ये फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, चार चार मार्क्स के डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन से आ जाते हैं, मचाना तो है, ठीक है ना। हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते इन फॉर्मूलेज को भूलना किसी भी हालत में। और जितना मिनिमम हो सकता था ना मैंने ऑलरेडी कर दिया बच्चों, पूरी पीवाई क्यूज और वो देखकर। और अभी तो सरप्राइज भी आने वाला है, वो भी तो बचा है हमारा, ठीक है। चलो कंडक्टर्स पे आते हैं अगेन। यस, एनर्जी फिर से आ चुकी है बच्चों में, मचा रहे हैं बच्चे, शाबाश, ठीक है।
एनर्जी फिर से आ चुकी है, ऑसम। इलेक्ट्रिक कंडक्टर्स, यार कंडक्टर वो होते हैं जिनमें infinite supply of free charge होता है, पता है हमको। इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, मोटे मोटे पॉइंट देख लो यार एक बार इसके, ये कोई ज्यादा ज्यादा ज्ञान की बातें नहीं है इसमें, लेकिन ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है इसके अंदर में, है ना। चार्ज डेंसिटी भी जीरो होती है, जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो उससे डिराइव होता है चार्ज डेंसिटी रो भी जीरो होती है अंदर, अंदर इसके मीट में, इसके मसाले में, इसके गुड़ में, मीट में, मतलब पता है आपको मीट का मतलब क्या होता है, वो कि जो इसका मेटल जहां पर है ना, मतलब जो कंडक्टर जहां पर है, मसाला जहां पर है वहां पर रो जीरो ई जीरो, और कंडक्टर एक इक्विपोटेंशियल बॉडी होती है, जब इसके अंदर ई ही जीरो है तो इसका पोटेंशियल हर पॉइंट पे सेम होता है। ये कई बार neet में इन पॉइंट्स के ऊपर में एक ऑप्शन बन जाते हैं, इसलिए मैंने लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। जेईई मेन में भी बन जाते हैं थोड़ा सा घुमा के, इसलिए मैंने लिख दिया, नहीं तो मैं छोड़ने वाला था इनको, ठीक है। अब देखो अगर एक चार्ज कंडक्टर को देंगे तो वो सरफेस पे रिसाइड करेगा, वो सरफेस पे रिसाइड करेगा, वो यहां पर रिसाइड करेगा। वो आपने पॉजिटिव चार्ज दे दिया तो वो सरफेस पे रहेगा, अंदर तो जा नहीं सकता क्योंकि अंदर तो जाना गुनाह है, अंदर मैं कैसे जाऊं, है ना। तो भाई ये पॉजिटिव ऐसे यहां पर डिस्ट्रीब्यूट होता है, और इसके डिस्ट्रीब्यूट होने की भी एक कला होती है यार। कंडक्टर से अगर मोहब्बत करनी है ना आपको, अभी तो एग्जाम आने वाले हैं, लेकिन थोड़ा भी टाइम हो ना तो मैं सीरियसली बोलूंगा यार, सिर्फ कंडक्टर कंडक्टर ही, esaral ऐप डाउनलोड करके देख लेना। अगर कंडक्टर से मोहब्बत नहीं हो जाए, अरे बस कंडक्टर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, लोग गलत समझ लेंगे, अरे अगर electrostatic कंडक्टर से मोहब्बत नहीं हो जाए ना तो नाम बदल देना मेरा, ठीक है ना। एग्जाम के बाद देख लेना, जब भी आके थोड़ा भी फ्री टाइम मिले और कंडक्टर में आपकी बैंड बजती ना, तो esaral ऐप डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर से, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी गिवन है, और सिर्फ कंडक्टर वाला पार्ट देख लेना, गारंटीड अगर वो एकदम सुपर ऑसम नहीं हो जाए तो, ठीक है। ये हो गया। Surface of conductor equipotential surface है, तो ईएफआई जो है वो परपेंडिकुलर होती है हमेशा सरफेस के। तो अगर हमने देखो इस कंडक्टर को पॉजिटिव चार्ज दे दिया ना, अगर हमने इस कंडक्टर को पॉजिटिव चार्ज दे दिया, ठीक है, तो एक तो सरफेस पे रिसाइड करेगा, हर पॉइंट की पोटेंशियल सेम होगी, अंदर रो जीरो होगी, ई जीरो होगी, और जो फील्ड होगी ना वो इसके सरफेस के परपेंडिकुलर होगी फील्ड लाइंस। इसकी जो फील्ड लाइंस होगी ना वो देखो सरफेस के परपेंडिकुलर होगी, क्योंकि पहले भी पढ़ा चुका हूं, इक्विपोटेंशियल सरफेस के परपेंडिकुलर होती है फील्ड लाइंस, यस, ठीक है। तो इसकी फील्ड लाइन कुछ ऐसी होंगी, ये इधर से ऐसे निकल रही होंगी, ऐसे कुछ निकल रही होंगी, ऐसे कुछ, लेकिन सरफेस के परपेंडिकुलर होगी। और उसका मैग्नीट्यूड अभी बता देता हूं, उसका मैग्नीट्यूड अगर यहाँ पे चार्ज डेंसिटी सिग्मा है ना, अगर यहाँ पर चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, बाहर लिखता हूं चलो इसको, यहां पर अगर ये भी फॉर्मूला याद रखना, चार्ज डेंसिटी सिग्मा है ना, तो फील्ड जो होती है कंडक्टर के जस्ट बाहर वो सिग्मा बाय एप्सिलॉन not होती है। ध्यान रखना, कंडक्टर के जस्ट बाहर field sigma by epsilon naught होती है। सिग्मा या सिग्मा वन है तो sigma one by epsilon naught, या सिग्मा टू है तो sigma two by epsilon naught, just बाहर, ठीक है। चलिए अब पोटेंशियल क्या होता है स्फेरिकल कंडक्टर्स में देखें, अगेन स्फेरिकल की बात कर ली क्योंकि इंपॉर्टेंट है।
अब इसमें एक चीज ध्यान रखना यार, अगर नॉन कंडक्टर होता है, अगर नॉन कंडक्टर होता है तो उसमें क्या होता है, सॉलिड स्फीयर में अंदर भी चार्जेस आ जाते हैं। अगर नॉन कंडक्टर होता है तो वो यूनिफॉर्मली चार्ज हो जाता है अंदर तक, लेकिन कंडक्टर होता है तो मैंने अभी बताया अंदर चार्ज गुना है, कंडक्टर में उसके मसाले में चार्ज गुना है, तो वो सारा सरफेस पे रहता है। देखो सारा जो चार्ज है ना, सारा का सारा चार्ज सिर्फ सरफेस पे मौजूद है यहाँ पर ये, ठीक है ना। अगर हम सारा का सारा चार्ज देखें तो वो देखो सरफेस पे मौजूद है, यहाँ पर कोई चार्ज हमारा नहीं मौजूद है, ठीक है, ऑल राइट। तो देखो अब स्फेरिकल शेल और सॉलिड स्फीयर एकदम सेम बर्ताव करते हैं, ध्यान से समझना, कंडक्टर में चाहे शेल हो चाहे सॉलिड स्फीयर हो सेम बर्ताव करते हैं, ठीक है। तो देखो V in K Q by R और V outside K Q by R, इसके चक्कर में जो Formulas होता है सेम इसके चक्कर में वही Formulas होता है जो हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। और E F I sigma by epsilon होती है, राइट। छोटा सा पॉइंट और, कंडक्टर को अगर हम अर्थ के साथ कनेक्ट कर देते हैं तो उसका पोटेंशियल भी जीरो हो जाता है, ये सबको पता है अर्थिंग का मतलब क्या होता है, अर्थिंग का मतलब पोटेंशियल जीरो करना होता है, ठीक है। फैराडे केज, फैराडे केज वैसे नहीं आता पर जस्ट आउट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया कि electrostatic शील्डिंग फैराडे केज में होती है, जैसे लिफ्ट में हमारा मोबाइल बंद हो जाता है ना, ये मैंने एक्सपेरिमेंट करके बताया esaral ऐप में। आपको कभी फिजिक्स के मजे लूट रहे हो ना तो एक कंटेनर ले लो, है ना, मेटल का, फोन डाल दो उसके अंदर और दूसरे फोन से फोन करके देखो क्या कहता है कि आउट ऑफ नेटवर्क है, कंडक्टर को भेद नहीं सकती है, पता है। तो सारे सर्वर्स वगैरह जो है ना, इंटरेस्ट के लिए बता रहा हूँ, आपने क्लोज कंटेनर ले लिया एक, उसके अंदर कोई इंस्ट्रूमेंट रख दिया आपने, यहाँ पर मोबाइल रख दिया, तो ना तो बाहर से कोई सिग्नल आ पाएँगे ना इधर से अंदर से कोई जा पाएँगे, अंदर से कोई बाहर ना जा सके, बाहर से कोई अंदर ना आ सके, सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो, कंडक्टर हो कंडक्टर हो कंडक्टर हो, समझ गए। तो यार सर्वर्स वगैरह जो होते हैं ना हाईली प्रोटेक्टेड और वो सब वो ऐसे ही कंटेनर्स के अंदर पड़े होते हैं। फैराडे केज में electrostatic शील्डिंग का कॉन्सेप्ट यूज होता है इन केस कभी इससे आपकी भिड़ंत हो जाए तो, ठीक है। चलिए अभी लास्ट पार्ट चल रहा है अपना इसका, पैरेलल कंडक्टिंग प्लेट्स, ठीक है, कैपेसिटर में भी पढ़ेंगे सही है, पर अगर ऐसी पैरेलल कंडक्टिंग प्लेट्स आ जाए इन पे सवाल आते हैं, डिसेंट इनफ इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा नहीं है बट डिसेंट इनफ तो है। तो देखो बाहर वाले सरफेसेस पे जितना भी चार्ज है Q1 Q2 दोनों का सम बाय टू हो जाता है, दोनों का सम बाय टू हो जाता है, और अंदर वाले सरफेसेस पे इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस आ जाते हैं। तो बाहर वालों पे दोनों चार्जेस का सम डिवाइडेड बाय टू और अंदर वालों पे फिर एडजस्ट कर लेना। छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे मान लो यहाँ पर थ्री कूलम चार्ज है, है ना, चार्ज के नाले को कूलम ही होता है, ठीक है, सही याद है मेरे को, और ये सेवन कूलम है, दोनों का सम करो ten coulomb, ten divide by two five, तो यहाँ पर फाइव कूलम चिपका दो, यहाँ पे फाइव कूलम चिपका दो। अब साहब ये तो थ्री कूलम है, थ्री कूलम नेट है, इस, इस प्लेट इस वाले सरफेस पे पांच कूलम आ गया तो अंदर पे कितना आएगा, माइनस टू कूलम। ये सात कूलम है, सात कूलम का पांच कूलम इधर आ गया, बचा कितना, दो कूलम। देखो इक्वल अपोजिट पे दोनों फेसिंग प्लेट्स पे इक्वल अपोजिट अपने आप आ गया कि नहीं आ गया, यही तो फिजिक्स है यार, कैसे भी चलो सेम आंसर आएगा, माइनस टू टू आ गया, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन करना आ गया सब लोगों को, सर बिल्कुल अच्छे से आ गया। सर तीन प्लेट होती तो क्या होता है यहाँ पर, वो, वो, वो तीन प्लेट होती तो भी बाहर वाले सरफेस पे ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर लेते, ठीक है। चलो awesome. Electrostatic pressure sigma square by two epsilon naught, कभी Formulas डायरेक्ट पूछ लिया जाए तो, तो अगर सिग्मा, अगर ये स्फीयर है अपना, सिग्मा से चार्ज है, तो sigma square by two epsilon naught electrostatic pressure होता है। एनर्जी डेंसिटी होती है half epsilon naught E square, ये याद रखना बच्चों फॉर्मूला। अगर कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, अगर कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड ई है तो वहाँ पर एनर्जी डेंसिटी मतलब energy per unit volume, energy per unit volume half epsilon naught E square होगी, half epsilon naught E square होगी, ठीक है। एनर्जी डेंसिटी वहाँ पर half epsilon naught E square होगी, ठीक है। एनर्जी डेंसिटी मतलब energy per unit volume, energy per unit volume, energy per unit volume, energy per unit volume half epsilon naught E square होगी, ठीक है। चलिए, ओ my God, अभी लास्ट फॉर्मूला इलेक्ट्रोस्टैट का, yes I am on time. और देखो बिल्कुल एकदम उस जो टाइम सोच के आया था उसमें खत्म कर दिया लगभग लगभग, क्या बात है, ऑसम मैक्स। अपनी पीठ थपथपानी चाहिए, एनके गुप्ता सर यही कहते हैं, शाबाश, ठीक है। अब लास्ट फॉर्मूला, अगर मान लो, अगर मान लो आ, दो चार्जेस एक मीडियम में रखे हुए हैं other than vacuum, other than vacuum में अगर ये दो चार्जेस रखे हुए हैं तो जो नेट फोर्स होती है वो one upon four pi epsilon naught के बदले, एप्सिलॉन not के बदले देखो एप्सिलॉन आ जाता है, जहाँ पर एप्सिलॉन मीडियम की परमिटिविटी है। तो एक मीडियम में दो चार्ज रखे हुए हैं, इसका एप्सिलॉन है परमिटिविटी, तो एप्सिलॉन not के बदले एप्सिलॉन not लगा देना, इनके बीच में फोर्स वैसे आएगी, ठीक है। एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन not होता है epsilon R, relative permittivity of medium with respect to vacuum. Vacuum के रेस्पेक्ट में relative permittivity epsilon by epsilon naught से दी जाती है। कई बार इसका डायमेंशन पूछ लिया जाता है रिलेटिव परमिटिविटी का, ये डायमेंशन लेस होता है क्योंकि रेशियो है देखो सेम क्वांटिटी का, तो डायमेंशन लेस होता है रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है। क्या बात है।